सेनिकों के बलिदान को याद करने के लिए रक्षा मंत्रा ले एक से साथ दिसंबर तक आम फोर्सिस फ्लैग वीक मनाएगा इस बारे में रक्षा मंत्री निर्मला सीता रमन ने कहा कि आम फोर्सिस फ्लैग पहन कर गर्व से सेनिकों के बलिदान को याद कीजिए सीता रमन ने ट्वीटर पर ट्वेट कर कहा कि लोग ksb.gov.in पर जाकर शहीदों के बीवी बच्चों और पूर्व सैनिकों की मदद भी कर सकते हैं रक्षा मंत्री ने एक वीडियो जारी कर इस बारे में जानकारी दी समयोगोकी में जासिव किरदे छालत वान का र Cornola कि पनिया ने इस वान कें पुलिप कि करें दी ये। वस में प्रवा कि व्वल्ड का रओ उसारन प्राव इंस ऑ कि विड स penn वां कि प्रवाट। अल्च्ट क स्वा्ट जावे। is the source from where war widows, disabled soldiers and their children are taken care of. I appeal to you, not just on 7th December, but between 1st December till 7th December this year, that entire week, we, the citizens of this country, wear this flag with a sense of pride and donate what little amount we can towards keeping this Armed Forces Flag Day Fund, which is for the welfare of the soldiers, their families, the widows, the children and their upkeep. So kindly, do remember with a sense of pride our soldiers and their sacrifices. Do contribute what little you can, but surely do wear this with a sense of recognition and pride that we need to offer them. चैहिंद रक्षामंत्राले एक से साथ दिसंबर तक सोशल मीडिया पर एक बड़ा अभियान चलाकर लोगों को सैन्य बलों के जण्डे लगाने के लिए प्रोचसाहित करेगा. इस अभियान का मुख्यों देश्य नागरिकों को Armed Forces Flag Day Fund में विध्य योगदान के लिए प्रोचसाहित करना है. इस फंड का प्रियोग, विकलांग, पूर्व सैनिक, शहीद सैनिकों की पतनियों और शहीदों के बच्चों के कल्यान के लिए किया जाता है. लोगों को इस फंड में अपना योगदान देने में दिक्कत ना हो, इसलिए सरकान ने Armed Forces Flag Day Fund के लिए ओनलाइन पेमिंट के भी विविस्ता की है. इस फंड में UPI कोड, Armed Forces Flag Day Fund at the rate SBI और पेटियम नंबर 880462175 के जरिए भी फंड में योगदान किया जा सकता है. इसके लावा केंद्रिय सैनिक बोर्ड की वेबसाइट पर भी जाकर डोनेट किया जा सकता है. News Express की रिपोर्ट